हे गाईस स्वागत है आप सभी का मेरा नेम है रिचा आज हमें एक न्यू वेकेंसी आई है उसके बारे मुन डिस्कॉस करने वाले हैं आज है 6 सेप्टेंबर और 6 सेप्टेंबर को ही आई है उत्राखन टीचर एलेजिबिलिटी टेस्ट के बारे में सारा चीछ बताएंगे कि कब से कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं सारा चीछ सो जुड़े रहे हैं सो आज ही के दिन आप जैसे की देख पा रहे होंगे कि 6 सेप्टेंबर 2021 को ये आज ही के दिन जो है ये वेकेंसी आई है सो यहाँ पर ये जो एक्जाम लिया जाता है वो उत्राखन बोर्ड यानि यहाँ पर ये जो वेकेंसी निकाली गई है वो प्राइमरी और जूनियर लेवल पर निकाली गई है यानि दोनों ही लोग अपलाई कर सकते हैं यहाँ पर इसकी एक्जाम की जो फी होगी वो 1500 और बोथ पेपर की 600 और 300 मल्टिपल्स में होगी आगे हम देखेंगे जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपकी कैटेगरी की अकॉर्डिंग वो उसमें दिखा देगा चलिए आगे की डीटेल्स देख लेते हैं अगर एप्लिकेशन जो है वो 19 2021 से स्टार्ट हो चुके हैं लास्ट डेट जैसे कि मैंने आपको बताए रेजिस्ट्रेशन की 30 सेप्टेंबर ह फीस पेहिंड की लास्ट डेट भी 30 सेप्टेंबर है और लास्ट डेट कंवडीट फोर्म की भी 30 सेप्टेंबर है एकजाम डेट जल्दी बता दी जाएगी admin card जो है वो एकाम से पहले available हो जाएगे तो यह सारी चीज़ों है वो झाल्रेडी बता दी जाएगी अब अब यहाँ पर application fee के बारे में discuss कर लेते हैं कि कितने क्या fee लगेगी, तो देखिए paper 1 के लिए general OBC और EWS के लिए 600 fee है and SCST के लिए 300 fees है, प्लस बोथ लेवल, बोथ paper के लिए यानि अगर आप form junior और primary दोनों का fee करते हो तो आपको 1000 fee लगेगी, general OBC और EWS में और SCST में आपको 500 लगेगी, payment method आप net banking के through offline, online mode, credit, debit card में कर सकते हैं, यहाँ पर eligibility निकाली गई है, अलग-अलग उसमें कि आप क्या-क्या आपके पास criteria होना चाहिए, जुनियर लेवल के आप जिस भी लेवल के preparation करते हैं तो वो सारे आपको अलड़ी idea ही होगा, उसके अलावा यहाँ पर exam के centers दिये गए हैं, जिसे हरीद्वार, रूड़की, दहरादून, रिशी केस, उत्राक्ष्री, बारकोट, न्यू टहरी, एन नगर, पौरी, श्री नगर, कोटद्वार, गोपीश्वर, यह अलग-अलग जो हैं, यहाँ पर और देख लीजेगा, यह सारे यहाँ के वो हैं, उसके अलावा उत्राखन TET के लिए आप class 1st to 5th और 6th to 8th classes के लिए आप form फिल कर सकते हैं, यहाँ पर exam देने के लिए, तो यहाँ पर आपके उसमें अलग-अलग जो है, वो already पूरे यही notifications दिये गए हैं, कि यहाँ पर आपके पास document जो है, वो आपको scan करके रखने होंगे, photo, sign, ID, proof वगरा जो है, यहाँ आपको already रखना होगा, so final print वगरा भी आपको submit करना होगा, form आप submit कर सकते हैं, so interested candidates यहाँ पर link दी गई है, अगर apply करना चाहें, so आप apply करना चाहाँ कर सकते हैं, साथी मैं आपको एक बात और बता दू कि अगर ज description box में सारी information दे दूँगी, तो आप उसके through हमें message कर सकते हैं, आप अपनी details send करवा के form जो है, fill करवा सकते हैं, जो भी fees होगी आपकी, उसके अलावा आपके extra charges जो है, वो 50 रुपीज लगेंगे, so अगर आप interested हैं, तो नीचे आप description box चेक कर लीजेगा, उसमें आपको सारा और मिल जाएगा, so आप वहाँ से चेक कर लीजेगा, मिलते हैं next video में, bye bye, thank you